हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफ्टेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ असलाम ऑलाइकू मैं यूस के साथ मैं हूँ अलस्पापरवेश और मैं हुस्वद अफ मनसूर नस डालेंगे हैट लाइन्स पार खत्रा तल गया मिया नवाश सरीप थी मुस्लिम लिक नून के सदर रहेंगे कामी असामनी में आपोजिशन की जानब से इलेक्शन आक्ट तर्मीमी बिल दोहजार सत्रा मुस्तरत कर दिया बिल की मुखालफत में 163 और हमायत में 98 वोट डाले कर कामी असामनी में आपोजिशन के तर्मीमी बिल पेश करने के मौके पर हुकूमती और हिस्प एक तलाफ के अराकीन की एक दूसरे के खिलाफ शदीद नारे बासी वजीर गानुन जाहिद हामिद ने तमाम इल्जमात मुस्तरत करते हुए कहा के 2014 में पाइमा कमीटी ने ये बिल मुशावरत से मनजूर किया साबिक वजीर आज़न नवाज शरीक के खिलाफ साज़शन करने वालों को आज एक बात फिर शिकस्त हुई वजीर ममलिकत मारियम औरंग्जेफ कहती है कि कामी सन्वी के फैसले से मुल्क में जमूरियत मजबूत हुई है इस साग़जार को हाज़री से इस्तस्ना मिलेगा और ना ही वो अपना नुमाइंदा मुकरर कर सकते हैं इसलाम अबाद के इस्तसाम अदालत ने हसासा जौत रफरेंस में वजीर खजाना को मफरूर करार दे दिया धर्ना काईदीन से मुझाकिरात जारी हैं हुकूमत और आवाम सबर से काम लें पीर ऑफ रोलर अशरीर निजाम अदीन जामी की न्यूस कांफरेंस कहते हैं कि तांकत के इस्तमाल या तश्रतित से सुरतिहाल मजीद घंबीर होगी मजबी जमात के रहनुमाओं का कहना है कि वजीर कानून जाहे धामित मुस्तावपी हो जाएं तो धर ना खत्म कर दिया जाएगा सुप्रीम कोर्ट ने फैसाबाद इंटर्चेंज पर धरने का नोटिस ले लिया आला हुकाम से रिपोर्ट तलब दूस्य जाने धरने वालों से बातशीत के लिये हुकाम की रावल पिंटी में पीर हसीनुदीन से मुलाकात और मुशावरत सी पैक के हवाले से तवील अलमुदती मनसूबा पाकिस्तान और चीन के दर्मियान एक्तिसागी तावन की नई जहद को रुशनास कराएगा विपाकी वजीर दाखला एसन अग्बाल का इस्लामबाद में पाक चीन मुश्तरका तावन कमेटी के इजलास से खेता नास्वीन शामल करते हैं खबरों की तफसिलाथ आपको बताएं के कावी असेमली ने ओपोजिशन की जानब से इलेक्शन एक्टर मीमी बिल मुस्तरत कर दिया बिल के हक में 98 और मुखालिफत में 163 वोट डाले गए स्पीकर सरदार अयास सादी की जरे सिदारत एवानी जरी के इजलास में पीपल्स पार्टी के रहनुमा सेद नवीद कमर ने आर्टिकल 203 की मनसूखी के लिए इलेक्शन एक्टर मीमी बिल 2017 पेश किया बिल के मतन में कहा गया है कि कोई भी नाएहल शक्स पार्टी सदानत नहीं सभाल सकता स्पीकर ने आपोजिशन की दर्खास पर वोटिंग करवाई जिसमें आपोजिशन को नाकामी का सामना करना पड़ा और 166 हकूमत याराकीन ने बिल की मुखालफत में वोट दे दिया साबक वजीर आजम पीर जफर उला जमाली ने आपोजिशन के हक में वोट दिया इससे कबल आपोजिशन की जानब से बिल पेश करने और सेयद खुर्षीच शाह मेहमूद कुरेशी की तकारीर पर हकूमत याराकीन ने शदीद नार बाजी की विफाकी वजीर कानून जाहिद हामित ने आपोजिशन के तमाम इल्जामात मुस्तरत करते हुए कहा कि ये बिल पैनिमा पेपर से एक साल पहले 2014 में काइमा कमेटी ने पास किया उनका कहना था कि आपोजिशन में सियासी पॉइंट स्कोरिंग के लिए शोर मचा रही है वजिर ममलिकत इतलात और नश्रियात मरियम और अन्जेब का ये कहना है कि मुल्क में आववा ही कुछ होगा जब हम चाहेंगे आज कामी असमली के फैसले से पाकिस्तान में जमहूरियत मजीद मुस्तहकम हुई है पारलिमन्ट हाउस के बाहर मीरिया से बाच्चीत करते हुए उन्होंने कहा कि गिंती का राग अलापने वालों और साबिक वजराजम नवास शरीफ के खिलाफ साज़शे करने वाले एक बार फिर शकस्त खुर्दा है उन्होंने कहा कि दुश्मन अनासर की कच्च पुत्लियों को समझ आ गई है कि पाकिस्तान में जमहूरी सहकाम मा रहा है उन्होंने कहा कि जमहूरी निजाम को कमजोर करने वाले काले कावालीन की आई में कोई गुनजाश नहीं वफाकी वजिर खजाना इसाज़शा को हाजरी से इस्तिस्ना मिल सकता है और ना ही वो अपना नमाइंदा मकरर कर सकते है इसलामबाद की एतसाब अदालत ने असासाजात रेफरंस में स्टनेटर इसाज़शा को मफरूर गरदानते हुए उनको इश्तिहारी करार देने की कारवाई भी शुरू करने का हुक्म ले दिया इसलामबाद की जजज महमद बशीर ने रेफरंस की समात की तो वजीर खजाना की नई मेडिकल रपोर्ट अदालत में पेश की गई नाप की जानब से रपोर्ट पर एतरास करते हुए कहा गया कि इससे कब जमा करवाई गई और ताजार रेपोर्ट में तजाध है नए प्रोसेक्यूटर ने अदालत से इस हागडार को इस्तहारी करार देने की इससदाब ही की विपाकी वजीर खजाने के वकील ने ये मौकफ अक्तियार किया कि उनके मौकल का 27 नवेंबर को दुबार तिब्बी मौाइना होगा अगर जरूरत पड़ी तो इस हागडार आडियो और वीडियो लिंक पर दस्तियाब होंगे अदालत ने इस हागडार की तरफ से हासरी से मुस्तस्ना होने और उनकी जगा अपना नुमाइंदा मुकरर करने की इस्तदा मुस्तरत कर दी एतसाब अदालत ने इस हागडार के जामन को शोकास नोटिस जारी करते हुए 24 निवेंबर तक जवाब तलब कर लिया केस की समाद अब 4 दिसंबर को होगी नाजरीन सुप्रीम कोट ने फैज़ आबाद इंटर्चेंज पर धरने का अज़ खुद नोटिस लेते हुए सेकेटरी दिफ़ा, सेकेटरी दाखला, एटॉर्णी जनरल, एडवोकेट जनरल आईज़ी इसलामबाद पंजाब से तफसीली रिपोर्ट तलब कर ली है अदालते उसमा ने इसलामबाद धरने कास खुद नोटिस ले लिया, एक केस किसमात के दौरान वकील की तरफ से इलतवा की दर्खास पर लिया गया वकील अबराहीम सक्ती ने ये मौकफ अक्तियार किया कि धरने की वज़ा से वो बरवक्त आफिस नहीं पहुंच सके और केस की तैयारी ना हो पाई सुदीन कोड ने मुतालेक अफसरों से जमिराथ तक जवाब तलब करते हुए सफसार किया कि बताये जाए कि अवाम के बन्यादी हुकुक के खलाफ फर्जी क्यूं हो रही है जस्टिस खाजी फाईज ईसा ने अपने रिमार्क्स में कहा कि ये कौन सा इसलाम है जुरास से बंद करके अवाम को तकलीफ देने की अजास्त देता है जस्टिस खाजी फाईज ईसा ने ये वाज़े किया कि आईन का आर्टिकल 14 शहरियों को आजादाना नकलो हरकत की इजास्त देता है अटर्नी जनरल का इस मौके पर ये मौकफ था कि इसलाम अपने किरदार और अलफास से दीन को पहलाने पर जोर देता है अदालत ने सेकेटरी दिफा, दाखला, अटर्नी जनरल, अडवकेट जनरल और आईजे पंजाब और इसलाम अबाद से रिपोर्ट तलब कर ली है धर्ना असफुद नोटिस केस की समात अब जमरात को जस्टिस मुशीर आलम की सरबराही में अदालत अउस्मा का दोरुकमी बेंच करेगा इसलाम अबाद में फैसाबाद इंटरचेंज पर मथभी जमात का धर्ना ताहाल जारी है पीर आफ गोलडा शरीफ निजाम अदीन जामी ने हुकूमत से धरने वालों के खिलाफ आपरिशन ना करने की अपील करते हुए कहा कि सबर का दामन हाथ से ना छोड़ा जाए आज गोलडा शरीफ में तहरीक लबैक या रसुलल्ला के गाइदीन के साथ नियूस कांफरंस करते हुए उन्हों ने कहा कि अभी मसाकराती आमल जारी है हुकूमत और अबाद मुश्किल हालात में सबर का मुझाहरा करें इस मौके पर पीर अफजल कादरी ने कहा कि उनकी जमात महद विफाकी वजीर गानून के स्तीफे का मतालबा कर रही है ऐसा हो जाए तो धरना खत्म कर दिया जाएगा उन्होंने वाज़ किया कि हुकूमत की जानब से टाकत का इस्तमाल किया गया तो हालात के जम्मेदार हुक्मरान खुद होंगे दूसरी जाने विफाकी वजीर दाखला एसन अकबाल ने कहा है कि सीपैक के हवाले से तवील अलमुदती मनसूबा पाकिस्तान और चीन के तर्मियान एक्तसादी तावन की नई जहत को रुशनास करवाई का इसलामबाद में पाक शीन एक्तसादी राधारी मनसूबे की साथवी मुश्तरका तावन कमेटी के इजलास से खिताब करते हुए विफाकी वजीर एसन अकबाल का कहना था किसीपैक के अप्तदाई मनसूबे तकमील के आहम मरहले में दाखिल हो चुके है पाकिस्तान के आवाम चीनी हुकूमात और चीन के आवाम के जजबा खेर सगाली और कसीर उल्जहती तावन को कदर की निगास से देखते हैं उनका कहना था कि मुश्तरका कमेटी का इजलास तारीखी एहमियत का हामिल है मुस्तक्मिल में पाकिस्तान और चीन सरकारी सदा पर कारोबारी और तिजारती वफूत के बाजापता तबादले का एहतमाम करेंगे उनका कहना था कि एक्तसादी राधारी के मौजूदा इंतजामी धांचे और दायरा एकार को मज़ीद वुस्त देने की जरूरत है विफा की वजीर ने बताया कि एक्तसादी राधारी के फ्रेमवर्ट में इंफ्रास्ट्रॉक्चर, तवानाई, समाजी शुबे, तालीम और सहत को भी इश्टामिल किया जा रहा है चीफ अफामी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजबा से आँच रावल पिंडी में चीन के नाईव वजीर खारजा और पाकिस्तान के लिए चीनी सफीर ने मुलकात की आईएस पियर के मताविक चीनी नाईव वजीर खारजा कॉंग जौन जूरें आर्मी चीफ से मुलकात में दो तरफा तालुकात, बाहमी दल्चस्पी के अमूर और इलागाई सुरत हाल पर गुफ्तगू किया इस पियर का कहना है कि मौजज़ महमानों ने खिते में कियाम अमन और इस्तहकाम के लिए पाक अफ़ाच की काविशों को सराहा नाज़ीन आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी सिंग के सदर निसार खोडों ने इल्जाम लगाया है कि तहरीक इनसाफ के चेरमन इमरान खान इसलामबाद में धरने करवा रहे हैं पर इसलामबाद इनतजामिया धरने के आगे बेबस है तो फौज से मदद ली जाए कराची में मीडिया से गुफ्तकू करते हुए सीनियर सुभाई वजीर निसार खोडों का कहना था कि इसलामबाद धरने से अवाम तंग आ चुके है एक सवाल के जवाब में निसार खोडों ने कहा कि पीपल्स पार्टी कराची पर कबजा नहीं बलके शहर काइद के बासियों के दिलों पर राज करना चाहती है उन्होंने सिन्द इसेमली में उपोजिशन लीडर पर तंस के तीर जलाते हुए कहा कि खाजा इजार उलहसन एजिंसियों से जान चुड़ाएं और फिर किसी पर इल्जाम लगाएं Grand Democratic Alliance के हवाले से पूछे गए सवाल के जवाब में पीपीपी के सिन्द के सदर ने कहा कि जीडिये की कोई आवामी हैसियत नहीं इस मौके पर मुस्लिम लीग नून के साव एक रहनुमा अबास शरीफ मरहूम के दामाद मीर आसिम ने पीपोस पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया मुस्लिम लीग नून खैबर पक्तुन खुआ के सदर इंजीनियर अमीर मकाम ने डेरा इसमाईल खान में लड़की के साथ होने वाले जालमाना सुलुक को तहरीक इंसाफ हकोमत की नाहली करार देते हुए कहा कि मरकजी मुल्जम का गिरिफता ना हो ना काबल अफसोस है इंजीनियर अमीर मकाम मतासरा लड़की के घर गए और उसकी वालदा से मुलाकात की मुस्लिम लिग नून के रहनुमा का इस माके पर कहना था कि तहरीक इंसाफ के अपने मने ये कह रहे हैं कि पार्टी गयादत मुल्जमान की सरपरस्ती कर रही है उन्होंने कहां कि हलिकॉप्टर में घूमने वाले इमरान खान और उनके वजीर आला ने मतासरा खानदान के घर आकर उनका हाल तक नहीं पूछा मारूफ सिंगर और समाजी नहनमा शहजाद रॉएक की कावशों से कराची सेंट्रल जेल से छे बच्चों को रहा करवा लिया गया और इस मकस्द के लिए यूएन डी सी ने भी खुसूसी किरदार अदा किया United Nations of On Drugs and Crime सेंट्रल जेल कराची यूट अफेंडर्स इंडस्ट्रियल में खुसूसी तक्रीब मनकित की गई शहजाद रॉएक की गावशों से सुप्रीम कोट के हुक्म पर जमानत पर रहाई पाने बाले छे बच्चों के साथ मीडिया से गुफ़कू करते हुए मारूफ गुलुकार का कहना था कि बच्चा जेल को स्कूल का महौल देना होगा उनका कहना था कि ये जेल नहीं बलके इंस्टिट्यूट लगना चाहिए उन्होंने कहा कि 12 मेसे 6 बच्चों को रहा करवा लिया गया है और दीकर की जमानत के लिए भी एक्दामाद किये जाएंगे रहाई पाने वाले बच्चों का कहना था कि वो मुस्तक्विल में पढ़ाई के साथ मेहनत भी करना चाहते हैं ताके मौशी तोर पर मुस्तेह कम हो सके और अब रोक करेंगे लोहूर का जहां पंजाब फूड अथारिटी ने शाहर के मुक्तलिफ विलाकों से मारूफ कमपनी के तयार करदा मकहन, पनीर और देसी घी के नमूने लेकर लिबाटरी भेज़ दिये अथारिटी के डीजी नूरुदीन मेंगल ने मतनब्वे किया कि मिलावट साबित होने पर कमपनी को सील करके मार्किट से उसका माल उठवा लिया जाएगा डीजी के मताबिक देसी घी में बनास्पती घी की मिलावट की शिकायात सामने आई है एन्यूस से फिल वक्त इतना है मजीद नीज और आपडेट्स के लिए देको रहेए एन्यूस झाल झाल